Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, so please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल परिचय में। दोस्तों 14 March को मैंने एक वीडियो बनाई थी, Liquidation ऑफ Krakow Ghetto. उसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से Holocaust हुआ और किस तरीके से नाजियों ने यहूदियों के ऊपर अत्याचार किए, उनको मारा। आज जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो भी Holocaust के ऊपर ही है। आज ही के दिन यानी कि 17 March 1943 को मैंने आपको जो Death Camps के बारे में बताया था, Extermination कैंप के बारे में बताया था, उसमें से सबसे पहला कैंप Belzec Death Camp, वो आज के दिन एक तरीके से एक्टिवेट हुआ था। आज ही के दिन सबसे पहले यहूदी को इन Death Camps के अंदर मारा गया था और इस घटनाक्रम की आज ही शुरुआत हुई थी। दोस्तों, क्यों मैंने आज इस टॉपिक को कवर किया, इसके पीछे दो कारण हैं। पहला कारण तो यह है क्योंकि मैं पहले ही एक वीडियो बना चुका हूं और क्योंकि मेरी कोशिश रहती है कि वीडियो को 10 मिनट से कम रखा जाए। जब मैं आज ये नया वीडियो बना रहा हूं तो और भी बहुत सारे सवालों के जवाब हमें मिल जाएंगे और कोशिश रहेगी कि आगे भी कोई ऐसे वीडियोस कवर करूं जिससे कि सारी पिक्चर हमारे सामने क्लियर हो जाए। और दूसरा कारण यह था दोस्तों कि आपने हमारे देश भारत में भी देखा होगा, आजकल द कश्मीर फाइल्स को लेकर बहुत ही जागरूकता लोगों के मन में है। तो ये जो टॉपिक हम कवर कर रहे हैं ये भी कुछ इसी तरीके का है। मैं द कश्मीर फाइल्स को कवर नहीं कर रहा क्योंकि उसके बारे में अब लोग काफ़ी कुछ जानते हैं। तो मेरी कोशिश यह रहती है कि आपको उस बारे में बताया जाए जो शायद आपको या तो पहले पता ना हो या फिर बहुत कम पता हो। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिर क्या था Belzec Death Camp. Belzec एक Nazi German extermination कैंप था जिसे SS द्वारा गुप्त Operation Reinhard को लागू करने के उद्देश्य से बनाया गया था। सभी पोलिश यहूदियों की हत्या की योजना, जिसे कि द Final Solution भी कहा गया है, यह उसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा था जिसमें लगभग 6 मिलियन यहूदियों की हत्या की गई थी। यह शिविर 17 March 1942 यानी कि आज ही के दिन से जून 1943 के अंत तक संचालित था। यह जर्मन कब्जे वाले Poland के सामान्य सरकारी क्षेत्र के एक ल्यूबेल्स्की जिले में था और बेलेक के स्थानीय रेलवे स्टेशन के लगभग 500 मीटर दक्षिण में स्थित था। इससे पहले आगे बढ़े, आइए समझते हैं कि Operation Reinhard और Final Solution क्या था। द Final Solution द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यहूदियों के नरसंहार के लिए बनाई गई एक नाजी योजना थी। द Final Solution इस नरसंहार का आधिकारिक कोड नेम था जो यूरोपीय महाद्वीप तक ही सीमित नहीं था। जर्मन कब्जे वाले यूरोप में शुरू होने वाली ऑर्गेनाइज्ड जेनोसाइड की यह नीति जनवरी 1942 में बर्लिन के पास आयोजित वॉन्सी सम्मेलन में नाजी नेतृत्व में तैयार की गई थी और Holocaust पर समाप्त हुई थी, जिसमें 90% पोलिश यहूदियों की हत्या देखी गई थी, जो यूरोप की यहूदी आबादी का दो तिहाई हिस्सा थी। Operation Reinhard इसी द Final Solution का एक पार्ट था जिसके अंदर जो Extermination Camps थे, ऐसी जगहों को चिन्हित करना और वहां Extermination Camps बनाना ताकि ज्यादा से ज्यादा यहूदी लोगों को मारा जा सके। ऐसा माना जाता है कि 4,30,000 से 5 लाख यहूदियों की SS द्वारा Belzec में हत्या कर दी गई थी। यह ऐसा तीसरा सबसे घातक विनाश शिविर था जो केवल ट्रेब्लिंका और Auschwitz से ही कम था।
शिविर के संचालन के बारे में गवाही देने वाले गवाहों का न मिलने का एक बहुत बड़ा कारण यह है, जो भी यहूदी इस शिविर में काम करते थे या मारने के लिए लाए गए थे, उनमें से कोई भी बचा नहीं था। ऐसा माना जाता है कि केवल सात ही लोग इसमें से बचे थे और उसमें से भी सिर्फ एक ही सबके सामने आया था जिसने इसके खिलाफ गवाही दी थी। दूसरे पोलिश गणराज्य में बेलेक गांव देश के दक्षिण पूर्वी हिस्से में दो प्रमुख शहरों के बीच स्थित था, जिसमें बेलेक के उत्तर पश्चिम में ल्यूबेल्स्की और दक्षिण पूर्व में लुआ शामिल था। इस क्षेत्र में सबसे बड़ी यहूदी आबादी रहती थी। Poland के खिलाफ जर्मन सोवियत समझौते के अनुसार बेलेक का कब्जा जर्मनी को मिल गया। हालांकि जर्मनी और सोवियत यूनियन की आपस में एक संधि थी, लेकिन फिर भी उन्नीस सौ उनतालीस में सोवियत आक्रमण से बचने के लिए यहूदियों को एज ए फोर्स लेबर इस क्षेत्र में लाया गया। ल्यूबेल्स्की शहर लगभग पचानवे हजार जर्मन, ऑस्ट्रियाई और पोलिश यहूदियों के शुरुआती नाजी हस्तांतरण का केंद्र बन गया, जिन्हें पश्चिम और सामान्य सरकारी क्षेत्र से निष्कासित कर दिया गया था। इन लोगों को नाजी सोवियत सीमा के साथ टैंक विरोधी खाई के निर्माण के काम पर लगा दिया गया था। तेरह अक्टूबर 1941 को हेनरिक हाइमलर ने लुबेल्स्की के SS और पुलिस नेता ब्रिगेड फ्यूरर ओडेलियो ग्लोबोसिंक को जमोस के आसपास के क्षेत्र का जर्मनीकरण शुरू करने का आदेश दिया था, जिसमें इन क्षेत्रों से यहूदियों को हटाने की आवश्यकता थी। सबसे पहले Gas चैम्बरों पर काम शुरू करने का निर्णय वास्तविक वांसी सम्मेलन से तीन महीने पहले शुरू हुआ था। पहला कदम मध्य सितंबर और मध्य अक्टूबर 1941 के बीच उठाया गया था और निर्माण एक नवंबर के आसपास शुरू हुआ। Belzec के पास की साइट को कई कारणों से चुना गया था। यह जगह ल्यूबेल्स्की जिले और गैलिसिया के जर्मन जिले के बीच की सीमा पर स्थित था। यहाँ दोनों क्षेत्रों के यहूदियों को इकट्ठा करके लाया जा सकता था। परिवहन की आसानी को पास के रावा रूस्का में रेलवे जंक्शन और लुबेल्स्की स्टेट और लैम्बर्ग के बीच के राजमार्ग द्वारा सुरक्षित कर लिया गया था। नियोजित Extermination सेंटर की उत्तरी सीमा में एक साल पहले एक टैंक विरोधी खाई बनाई गई थी। मूल रूप से सैन्य उद्देश्यों के लिए इस खाई की खुदाई की गई थी, लेकिन बाद में पहली सामूहिक कब्र के रूप में इसका इस्तेमाल किया गया था। यहाँ रिचर्ड थोमला को लाया गया, जो पेशे से एक सिविल इंजीनियर था और SS में शिविर निर्माण का विशेषज्ञ था। नवंबर 1941 की शुरुआत में यहाँ काम शुरू हुआ था, जिसमें ट्रॉवनी की गार्ड्स के एक दस्ते की देखरेख में स्थानीय बिल्डरों का इस्तेमाल किया गया था। फोर्स लेबर के उद्देश्य के लिए रेलवे ट्रांजिट पॉइंट जैसा इंस्टॉलेशन क्रिसमस से पहले समाप्त हो गया था। इसमें कई अन्य संरचनाओं के बीच नहाने का स्थान और इंसुलेटेड बैरकों को बनाया गया था और उसके बाद SS ने फरवरी 1942 में टैंक इंजन और Gas से लोगों को मारने के लिए पाइपिंग सिस्टम में फिटिंग का काम भी पूरा कर लिया था।
Belzec क्षेत्र में दो खंड शामिल थे, जो एक उच्च कांटेदार तार की बाड़ से घिरे हुए थे और ये कटे हुई देवदार की शाखाओं से ढके हुए थे। शिविर एक, जिसमें पीड़ितों के ट्रेन से उतारने का क्षेत्र और उसके साथ दो अनड्रेसिंग बैरक शामिल थे, साथ ही कैंप दो, जिसमें Gas Chambers और सामूहिक कब्रें थीं। दोनों क्षेत्रों को बिल्कुल अलग-अलग बनाया गया था और यह दोनों क्षेत्र एक संकीर्ण गलियारे से जुड़े हुए थे, जिसे द ट्यूब कहा जाता था। सभी आने वाले यहूदियों को प्लेटफॉर्म पर ट्रेनों से उतारा जाता था। वहां पहुंचने पर उन्हें बताया जाता था कि उन्हें एक ट्रांजिट पॉइंट पे लाया गया है और यहाँ से उन्हें अलग-अलग जगह भेजा जाएगा। फिर वहाँ बच्चों, महिलाओं और पुरुषों को अलग-अलग कर दिया जाता था। उनसे कपड़े उतारने के लिए बोला जाता था और फिर उनसे नहाने के लिए बोला जाता था। उसके बाद इन लोगों को गैस चैम्बरों के लिए एक तंग रास्ते में चलने के लिए मजबूर किया जाता था, जिससे इन यहूदियों को यह सोचने का मौका ही नहीं मिलता था कि वह कहाँ थे और कहाँ जा रहे थे। सबसे पहले लकड़ी से बने Gas Chambers का इस्तेमाल होता था, जिसमें टैंक्स से निकलने वाले धुएं को छोड़ा जाता था। ये टी नाइन टैंक्स जर्मनी से खास इस काम के लिए ही लाए गए थे, लेकिन इन टैंक्स से लोगों को मारना इतना आसान नहीं था। कई बार ज़्यादा लोगों के होने के कारण धुएं से वो लोग मरते नहीं थे और ऐसे में अपने काम को पूरा करने में जर्मन लोगों को बहुत वक्त लग जाता था। पहले तीन महीनों में लगभग अस्सी हज़ार लोगों की हत्या कर दी गई थी और उन्हें वहाँ बने गड्ढों में दबा दिया गया था। इस विनाश का दूसरा चरण जुलाई 1942 में शुरू हुआ, जब नए गैस कक्षों को ईंट और पत्थर से बनाया गया। लकड़ी के बने Gas Chambers को नष्ट कर दिया गया। ऐसा बताया जाता है कि ये नए Gas Chambers एक बार में हजार से अधिक लोगों को संभाल सकते थे। Operation Reinhard के तहत ऐसे दो और शिविरों को बनाया गया। ये दो शिविर थे सोबीबोर और ट्रेब्लिंका। रेजो में रेलवे स्टेशन पर एक वेहरमाच सार्जेंट विल्हेम कॉर्नाइट्स ने अपनी डायरी में 30 अगस्त 1942 को एक जर्मन पुलिसकर्मी के साथ बातचीत को रिकॉर्ड किया था। इसमें उन्होंने बताया था कि यहूदियों से भरी ट्रेन लगभग रोज रेलवे यार्ड से गुजरती थी और तुरंत ही निकल जाती थी। उन्होंने यह भी बताया कि एक बार में कुल छह से सात हजार यहूदियों को एक साथ ट्रेन से उतार लिया गया था। इनमें से लगभग 1500 लोग दम घुटने और प्यास से आने से पहले ही मर चुके थे। शेष बचे लोगों को ट्रेन से उतारा गया। बच्चों, औरतों और आदमियों को अलग-अलग किया गया। उनको कपड़े उतार के नहलाने के लिए ले जाया गया। उसके बाद उन्हें Gas Chambers में ले जाया गया और वहाँ जहरीले गैस से उनको मार दिया गया। इसके बाद उनको निकालकर कब्रों में दफना दिया गया। इस दौरान सोवियत यूनियन में बाईस हजार पोलिश सैनिकों की हत्या या नरसंहार कर दिया गया।
जब यह बात सबको पता चल गई तो नाजी नेतृत्व से सीधे एक ऑर्डर आया और उन्हें इन कब्रों को ढूंढकर सभी डेड बॉडीज को ठिकाने लगाने का ऑर्डर दिया गया। Belzec में दफन की गई सभी लाशों को गुप्त रूप से निकाला गया और फिर धीरे-धीरे उन्हें एक खुले चिता में जला दिया गया। इस सामूहिक हत्या के साक्ष्यों को छुपाने के लिए हड्डी के टुकड़ों को कुचल दिया गया और उन्हें राख के साथ मिलाकर फैला दिया गया। इसी के साथ जो भी Camps वहां बने हुए थे उन Camps को भी तोड़ दिया गया और सभी Gas Chambers को भी नष्ट कर दिया गया। सफाई अभियान करने वाले 300 यहूदी कैदियों के साथ आखिरी ट्रेन जून 1943 के अंत में गैसिंग के लिए सोबिबोर विनाश शिविर के लिए रवाना हुई थी। पीछे से Belzec कैंप को एक नकली खेत में बदल दिया गया था, जिसमें एक यूक्रेनी SS गार्ड को अपने परिवार के साथ स्थायी रूप से बसने के लिए नियुक्त कर दिया गया था। इसी तरीके से आगे चलकर हत्या स्थलों की रखवाली और छिपाने के लिए, ताकि यह जेनोसाइड जो हुआ था इसका लोगों को पता ना चले और कोई सबूत ना मिल पाए, इसी सेम मॉडल को ट्रेबलिंका और सोबिबोर में भी अपनाया गया। ऐसा माना जाता है कि कुछ 50 यहूदी सफलतापूर्वक Belzec से भाग गए होंगे। हालांकि उनमें से अधिकांश Final Solution के शुरू होने से पहले ही मारे गए थे। जो बच गए थे उनमें से केवल 7 ही युद्ध के अंत तक जीवित थे। साथ ही शिविर से 2 यहूदी भी भाग निकले थे, जिन्होंने नाजी जर्मन अपराधों की जांच के लिए पोलिश मुख्य आयोग के साथ अपनी गवाही साझा की थी। द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने के बाद जांच की गई तो Belzec और ऐसे ही अन्य Extermination Camps के होने के सबूत मिले। साथ ही ऐसी कब्रों के भी सबूत मिले जहां लोगों को मार मार कर दफनाया गया था। हालांकि नाजी नेतृत्व की यह कोशिश थी कि इस तरीके के सबूत दुनिया के सामने ना आए, लेकिन फिर भी जब जांच के बाद यह सब सबूत मिले और कुछ गवाह भी मिले तो यह सच्चाई सबके सामने आई। दोस्तों, सच को दबाने का कितना भी प्रयास किया जाए, लेकिन आखिरकार वह सामने आ ही जाता है। अब शायद आप लोग यह बात सोच रहे होंगे कि क्यों मैं इस तरीके के टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाता हूं जो थोड़े से डिस्टर्बिंग होते हैं। मैं ये मानता हूं ये बड़े डिस्टर्बिंग टॉपिक्स हैं जिसके अंदर बहुत से लोगों का मरना या ऐसी बातें मुझे बतानी पड़ती हैं, पर मेरी कोशिश यह रहती है कि आप लोगों को यह बताया जाए इतिहास में जो गलतियां हुई हैं हमें उनसे सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि आपने यह तो सुना ही होगा कि इतिहास अपने आप को हमेशा दोहराता है और हम यह नहीं चाहेंगे कि इस तरीके का इतिहास अपने आप को दोहराए। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ दोस्तों, आपको और आपके परिवार को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका यह त्यौहार बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों, एक नए टॉपिक के साथ एक नया वीडियो लेकर अब मंडे आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.